Special provisions for individually different children, that how can we provide uh, special arrangements for uh, different uh, potential based children, uh, especially uh, exceptional children. जैसे uh, हमारी क्लास में गिफ्टेड बच्चा होता है, गिफ्टेड से मुराद जिसका आईक्यू लेवल बहुत हाई है, जिसकी इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा होती है। अब उसके हमारे स्कूल्स के पास कोई टेस्ट तो नहीं है स्टैंडर्डाइज कि जिसको वो यूटिलाइज़ करके किसी की एग्जैक्ट इंटेलिजेंस का पता चला सकें। तो ओवरऑल उनकी परफॉर्मेंस से ही टीचर अंदाज़ा लगाती है कि ये बच्चा जो है ये बहुत इंटेलिजेंट है और ये बच्चा जो है ये एवरेज है। तो ये जो ऑब्जर्वेशन है टीचर की, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट भी होती है और इसको करेक्ट भी होती है, because daily child and teacher is interacting and through interaction they are understanding each other. तो उसको क्या है कि नेक्स्ट जैसे स्पेशल प्रोविजन गिफ्टेड बच्चा है, उसके लिए जो आम क्लास में अगर वो पढ़ रहे हैं तो वो जल्दी अपना काम ख़त्म कर लेते हैं और उनको बोरियत होना शुरू हो जाती है। तो टीचर को चाहिए कि उनके लिए स्पेशल असाइनमेंट्स जो हैं वो उनको प्रोवाइड की जाएँ, उनको एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व किया जाए, क्लास के जो जितने प्रोजेक्ट्स हैं, क्लास की जितनी जो मॉनिटरिंग वाले एक्सरसाइजेज़ हैं, फ़ोटो कॉपीज़ करानी, बच्चों को हैंडल करना, बच्चों को जो है काम प्रोवाइड करना, उनको असिस्ट करना, उनको फैसिलिटेट करना, ये एक्स्ट्रा थोड़े काम जो हैं जब आप इन बच्चों को देते हैं तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं। और जब ये मसरूफ़ होते हैं तो उसके बाद फिर जो है इनकी शरारतें जो हैं काफ़ी कंट्रोल हो जाती हैं। तो हमारा जिस किस्म का एक स्ट्रक्चर है स्कूल्स का और जितने हमारे पास रिसोर्सेज हैं, हम इन बच्चों को आसानी से इस तरह से जो है वो डील कर सकते हैं। उसके बाद इमोशनली डिस्टर्ब बच्चे होते हैं हमारी क्लास में, हाइपर एक्टिव होते हैं और एग्रेसिव बच्चे होते हैं और स्लो लर्नर होते हैं, शाय बच्चे होते हैं, इमोशनली डिस्टर्ब हैं, बड़ी जल्दी वो हाइपर हो जाते हैं, बड़ी जल्दी रोने लग जाते हैं, बड़ी जल्दी जो है वो स्क्रीम करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए टीचर को चाहिए attention, sympathy, love and care. ये वो चीज़ें हैं जो पैसों से नहीं मिलती लेकिन टीचर कैन प्रोवाइड। ख़ास तो जो ये है कि आप क्वेश्चन जो है वो उससे पूछें, साथ उसको अप्रिशिएट कर दें और बच्चे बच्चे बड़े खुश होते हैं। इवन टीचर पानी का ग्लास भी अगर किसी बच्चे से रोज़ मंगवाए तो बच्चे उससे जेलस भी होते हैं और खुश भी होते हैं कि टीचर ने हमें कोई काम कहा है। तो ये छोटी छोटी ज़िम्मेदारियाँ जो क्लास की हैं, टीचर के आने से पहले क्लास को रेडी करना, बच्चों को डिसिप्लिन से बिठाना, बोर्ड का इंतज़ाम करना, जब आप छोटी छोटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऐसे बच्चों को देते हैं तो वो जो इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं कि हमें इंपॉर्टेंस नहीं मिलती, हम निगलेक्टेड हैं, उनको ये चीज़ जो है ओवरकम करने में काफ़ी हेल्प मिलती है। उसके बाद हेयरिंग और विजनरी प्रॉब्लम्स जिन बच्चों की हैं, टीचर को पता होना चाहिए कि इनको मैंने किस सीट पे किस बेंच पे बिठाना है, क्योंकि इनके साथ ये वाले इश्यूज़ हैं, तो इसलिए आप उनको फ्रंट बेंचेस पे एडजस्ट करें। उसके बाद एग्रेसिव चिल्ड्रन को हमेशा एग्रेसिव चिल्ड्रन को जब आप कामों में इन्वॉल्व करते हैं, कोई एक्टिविटीज़ उनको देते हैं, क्लास मॉनिटर एग्रेसिव वाले को बनाएंगे तो वो अपने एग्रेशन को कंट्रोल करेगा, क्योंकि उसने सारे बच्चों को पीसफुली लेके चलना है, तो तब वो अपनी सीट पे रह सकता है। अगर वो उन पे डंडे बरसाए या उनके साथ गुस्से का माहौल हो तो ज़ाहिर है उसकी सीट छिन जाएगी। तो अपनी सीट की प्रोटेक्शन के लिए बच्चे जो हैं वो अपने एग्रेशन को कंट्रोल करते हैं। तो आप इस तरह की ज़िम्मेदारी बच्चे को दे सकती हैं। जो बच्चे क्लास में इंटरेस्ट नहीं लेते, नॉटी होते हैं या अग्रेसिव होते हैं, क्लास मॉनिटर वाली स्ट्रैटेजी काफ़ी हद तक बच्चों को रिस्पॉन्सिबल बनाती है। फिर हाइपर एक्टिव चिल्ड्रन जो हैं इनको भी आपने एक्टिविटी में इन्वॉल्व करना है, बजाय आप उनको डांट डपट करें। डांट डपट से बच्चे बागी होते हैं, आप उनको पनिशमेंट देंगे तो बच्चे बागी होते हैं। हमेशा बच्चे जो हैं क्लास के अंदर जो हैं, आप यकीन करें, आप उनको आप उनसे कहें आज मॉरल कोड कोई सुना दो, आज तुम क्लास के जज हो, आज जो मैंने पढ़ाना है तुमने उसको सारा समराइज़ करना है। तो ये भी बच्चे काफ़ी अटेंशन से फिर आपका लेक्चर सुनते हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे अरेंजमेंट्स जो हैं वो आप क्लास में बच्चों के लिए कर सकते हैं। फिर उसके बाद कुछ बच्चे जनरल इंटेलेक्चुअल एबिलिटी के साथ होते हैं, जिसमें हम जीनियस का जिक्र कर चुके हैं। गिफ्टेड बच्चे जो हैं ये एक्स्ट्रा इंटेलिजेंस के साथ हैं, तो इसको आप उनके लिए चैलेंजिंग एक आम असाइनमेंट्स जो बच्चों को दिए हैं, इनको थोड़ी सी इस ग्रुप को एक चैलेंजिंग असाइनमेंट एक्स्ट्रा एक आप और उनको काम दें कि कल का जो टॉपिक है जो हम शुरू कर रहे हैं उस पर तुम ये बना के लाओगे इसके नोट्स, और हम आपसे आपकी बात से शुरू करेंगे कल का लेक्चर। तो इस तरह ज़रा उनको एक्स्ट्रा काम जब मिलता है तो फिर इन्वॉल्वमेंट होने के साथ साथ जब भी आपने कोई आइडिया नया डेवलप कराना है तो इन बच्चों को आप ज़रूर इस तरह की ज़िम्मेदारी दें, और माइंड का बिज़ी रहना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद स्पेशल एकेडमिक एप्टीट्यूड है, स्पेसिफाइड स्पेसिफाइड है कि एक बच्चा पेंटर बनना चाहता है, एक राइटर है, एक पोइट है, उसके उस स्पेसिफिक जो एटीट्यूड या एप्टीट्यूड है उसके ऊपर आप ज़रूर बात करें और बच्चों को छोटे छोटे कॉम्पिटिशन्स करवाएं जिसमें बच्चों की इन्वॉल्वमेंट हो। हर एक का जो स्पेशल टैलेंट है उसकी कोई एग्जीबिशन करवा लें क्लास में, कोई बच्चों की छोटी सी कोई गैदरिंग करवा लें जिसमें आप कहेंगे जी ये फ़लाँ बच्चे में ये टैलेंट है वो ये शो करेगा, फ़लाँ बच्चे में ये टैलेंट है वो ये प्रेजेंट करेगा। तो इस तरह मल्टीपल जो टैलेंट्स हैं आप उसको क्लास के अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। फिर लीडरशिप लीडरशिप डेवलप करने के लिए बच्चों को मौका दें स्टेज पे आने का और साथ ही क्लास की रिस्पॉन्सिबिलिटी का, और हर हफ्ते मॉनिटर चेंज करें ताकि हर बच्चे को एक मौका मिले। क्लास रैप जो है, क्लास जो है वो मॉनिटर है, दो तीन उसकी पोजीशंस बना लें कि ये पूरी क्लास का होगा एक हफ़्ते के लिए, अगर इसने अच्छा परफॉर्म किया तो फिर इसको हम दो हफ्ते पे ले जाएंगे, नहीं तो फिर हम रोटेशन आपने करनी है, एक ही बच्चे को दो दो महीने के लिए क्लास मॉनिटर ना बनाएं या पूरी सेशन और पूरी टर्म के लिए ना बनाएं। रोटेशन करेंगे तो हर बच्चे को मौका मिलेगा। फिर विजुअल एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स, बाज़ बच्चे डांस बड़ा अच्छा करते हैं और वो डांस को हम अच्छा चूँकि हम नहीं हम समझते और इस डांस को आप स्पोर्ट्स की तरफ कन्वर्ट कर सकते हैं, स्पोर्ट्स में जिम्नास्टिक की तरफ कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसमें बच्चे को मौका मिले कि वो अपनी बॉडी जो है वो उसकी परफॉर्मेंस वहाँ पे दिखा सके। तो साइकोमोटर स्किल्स भी हैं कि स्किल्स सीखना है, किसी भी स्किल को, राइटिंग स्किल बड़ी अच्छी होती है बच्चों की, तो उसके कॉम्पिटिशन्स कराए जा सकते हैं, ऐसे कॉम्पिटिशन हो सकते हैं। इस तरह मुख्तलिफ स्किल्स बच्चों की जो हैं आप उसकी ज़रूर क्लास में अप्रिसिएशन जो है करें, जिससे बच्चों के पोटेंशियल और बच्चे सेटिस्फाइड बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से होते हैं।